हाय फ्रेंड, आज मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से हम वीडियो की एडिटिंग करेंगे। तो मैं इसके ऊपर करूँगा। यह है Adobe Premiere Pro 2020 और मैं वैसे इस पर भी करता था सोनी वेगास, सोनी वेगास 14। ये भी अच्छा सॉफ्टवेयर है एडिटिंग के लिए। मैं इस पर एडिटिंग करके आपको नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तो इसमें बताऊंगा किस तरह से वीडियो सोनी वेगास के ऊपर बनाते हैं, एडिटिंग करते हैं। तो आज मैं आपको बताता हूँ एडोब प्रीमियम पे, और ये इसको हम ओपन करेंगे तो इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो यह ये यहाँ पे ये खुलेगा। थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा इसका। तो ये यहाँ पे लोडिंग हो रही है फाइल इसकी, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि बिनर, बिगिनर के लिए ये बहुत ज़रूरी है किस तरह से ये ओपन होता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह से ये ब्लैक कलर की स्क्रीन आएगी। यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा यहाँ पे थोड़ा। तो ये देखिए, वेट करने के बाद ये लोडिंग हो रही है। तो सबसे पहले अगर आपका कोई न्यू प्रोजेक्ट है, आप बिगिनर हैं, आपको कभी इस पर काम नहीं करा है, तो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप यहाँ जाएंगे, आपका फर्स्ट प्रोजेक्ट जो होगा वो न्यू होगा। तो यहाँ टाइटल में जाके एक्स वाई जेड जो आप चाहते हैं यहाँ पे अपना वीडियो का टाइटल दे सकते हैं और यहाँ जाके आप ओके करें। यहाँ पे आपको कोई सेटिंग नहीं करनी है, बस खाली यहाँ पे। और कहाँ पे आप ये, आ, इसको वीडियो जो आपकी बनेगी वो कहाँ पे फाइल जो सेव होगी कहाँ पे जाएगी, तो मेरी जो है वो डेस्कटॉप के ऊपर जाएगी। तो आप यहाँ जाके उसको सेलेक्ट कर सकते हैं किस पार्टीशन में, डॉक्यूमेंट में या पिक्चर में या वीडियो में, जहाँ आपको करना है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे डेस्कटॉप पे करना है, इजी रहता है ढूंढने में। तो मैं इसको ओके कर दूंगा। ओके के बाद थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा हमें। वेट करने के बाद ये देखिए आपका न्यू प्रोजेक्ट जो है वो ओपन हो चुका है। अब मैं आपको थोड़ा सा इसके अंदर ऑप्शन बता दूं, क्योंकि आपकी ये सारी चीज़ें आएंगी इसके अंदर। तो आपको ये सब देख सकते हैं यहाँ पे। इसका नाम है प्रोजेक्ट, ये मेरा नाम आ गया है यहाँ पे। ये देखिए, ये सब होता है इन्फो, एफेक्ट, मार्कर्स और हिस्ट्री। तो ये सब मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी आपको बहुत ज़्यादा इजी और इम्पोर्टेंट चीज़ बताता हूँ। तो आपका बिल्कुल इस तरह से ये खुल के आएगा। तो ये सारी चीज़ें होंगी। अभी मैंने इसके अंदर मैं आपको ये दिखाता हूँ, यहाँ पे लर्निंग लिखा है, असेंबली लिखा है, एडिटिंग लिखा है, कलर है, इफेक्ट, ऑडियो, ग्राफिक, लाइब्रेरीज, और फिर यहाँ पे और भी आप चीज़ें देख सकते हैं, पैनल वगैरह हैं। फिर ये इस तरह से आप देखते जाएंगे। तो आपको जब वीडियो करना है तो सबसे पहले हमें इसे एडिटिंग पे करना है, और यहाँ पे इफेक्ट होगा, ऑडियो क्लिप मिक्सर होगा और मेटा डाटा होगा यहाँ पे। तो आपको इफेक्ट रखना है और एडिटिंग, एडिटिंग रखना है यहाँ पे। उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा ये ऑप्शन दिखाता हूँ।
तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शन हैं सेव वेव करने का, ये आप सब देख सकते हैं। क्लोज़ है, सेव है, सेव एज है, और ये देख सकते हैं इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, एग्ज़िट है। फिर ये एडिटिंग में ये सारी चीज़ें आती हैं, इसमें एडिट में, फिर क्लिप में ये आती हैं, इनके बारे में बाद में बताऊंगा आपको। मैं आपको अभी एक बिगनर वाला जो मेन काम होता है वो मैं बता रहा हूँ। ग्राफिक है, ये व्यू है। तो इसके अंदर हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट फाइल है, फाइल ऑप्शंस ये सारे, और ये विंडो है। क्योंकि विंडो के क्या होते हैं, एक्सीडेंटली अगर आपकी ये विंडो जो है ये क्लोज़ हो गई या ये हो गई, इसमें से ये हो गई, ये हो गई, तो आप वापस इसको ला सकते हैं, कोई डरने की बात नहीं है कहाँ चला गया। बहुत से लोग ये एक्सीडेंटली कुछ मूवमेंट हो जाता है इसमें या यहाँ से हट जाती हैं ये, तो कोई नहीं है। ये सारे आप जो टिक देख रहे हैं तो ये सारे इसमें ऑप्शन खुले हुए हैं, यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन दिख रहे हैं ये इस, इस वक्त विंडो में। तो ये मेन वर्क है इसमें। अब जैसे कलर वगैरह का सेटिंग है, मैं आपको एक दिखाता हूँ। तो ये कलर सेटिंग का ये इस तरह से, तो ये यहाँ पे ये खुल के आ जाएगी। अभी शो ब्लैक आएगा क्योंकि अभी मैंने वीडियो इसमें लाया नहीं हूँ। तो चलिए मैं अभी इसको यहाँ से जाके मैं क्लोज़ करता हूँ। ये क्लोज़ पैनल है, यहाँ से क्लोज़ हो जाता है। आपको यहाँ से क्लोज़ करना है, ये पैनल क्लोज़ हो जाता है। तो आप ये देखिएगा कौन से पैनल का क्या नाम है। तो ये पैनल का नाम प्रोग्राम है। अगर आपसे एक्सीडेंटली क्लोज़ हो गया तो आपको ये पता होना चाहिए पैनल था ये। ये यहाँ पे ये है, यहाँ पे यहाँ क्लोज़ हो सकते हैं ये। तो पैनल का नाम इसका प्रोजेक्ट है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से हम वीडियो यहाँ पे लाते हैं। तो सबसे पहले आप फाइल में जाएंगे और यहाँ इंपोर्ट लिखा होगा, ओपन से नहीं आती है, यहाँ पे इंपोर्ट से आती है। इंपोर्ट करा, उसके बाद मेरी जो है डेस्कटॉप पे ये फोल्डर है एक वीडियो फॉर यूट्यूब। तो मुझे ये इसकी वीडियो बनानी है आज, तो मैंने कहा लाओ इसकी एडिटिंग भी मैं सिखा देता हूँ एडोब प्रीमियम की। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे जाके इसको इंपोर्ट करा और वीडियो को सेलेक्ट करके और ये वीडियो यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद आप ड्रैग करके वीडियो को अपनी यहाँ पे छोड़ दें। यहाँ पे जब आप छोड़ देंगे तो इसको आप इस तरह से मूव कर सकते हैं। यहाँ पे ये सारे आपके ऑप्शन आ जाएंगे, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो इसको जैसे आप करते चले जाएंगे तो ये ऐसे भी आ जाएगा और ऐसे भी आ जाएगा। तो आप इस लाइन में रख लें ये। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये वीडियो है यहाँ पे आपके आ गई है। तो फर्स्ट ऑप्शन मैं आपको वॉल्यूम का दिखाता हूँ, यहाँ पे है।
हेलो एवरीवन, तो ये देखिए मेरी आवाज़ आ रही है इस वीडियो में।
तो मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ कि गेंशिन इम्पैक्ट को
अगर आप चाहते हैं कि आपकी ये आवाज़ जो है आप ना दें, इसमें बैकग्राउंड म्यूज़िक डालें, तो आप यहाँ जाके इसको म्यूट कर देंगे। तो आप देखिए मैं ऑन करता हूँ तो ये अब आवाज़ मेरी यहाँ पे नहीं आ रही है। और मैं इसको इंस्टॉल करते हैं और क्या-क्या हमें इसमें, ये देखिए। और अगर ये वीडियो है, ये यहाँ पे ये साउंड होती है और यहाँ पे वीडियो होती है। वीडियो को आपको करना है तो यहाँ आइज़ है, तो इसको देखिए आपने करा तो ये क्लोज़ करा इसको, तो ये इमेज आपकी चली गई। तो मैं आपको ये मेन सेटिंग बता रहा हूँ, एक्सीडेंटली अगर यहाँ पे आपसे हो जाए तो बिगनर के साथ प्रॉब्लम होती है। तो ये वीडियो है, यहाँ से आप इसको स्टॉप कर सकते हैं और यहाँ से जाके आप इसको बैक कर सकते हैं जहाँ से आपकी स्टार्ट थी। तो ये यहाँ पे बैक करते हैं यहाँ से, और यहाँ से ये एंड होता है इसका वीडियो का एंड जो है, और यहाँ से ये जहाँ से हम स्टार्ट करते हैं वहाँ आ जाता है। ठीक है, तो आपको मैं मेन पॉइंट बता रहा हूँ, वही करना है। तो ये मैंने आपको मूड का बता दिया यहाँ पे और इमेज का बता दिया। अगर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ अगर ये इमेज आपकी छोटी आ रही है तो इसको किस तरह से हम बड़ी करेंगे, फुल स्क्रीन करेंगे और इस वीडियो को साइज़ को एडजस्ट करेंगे। तो आपको यहाँ जाके वीडियो पे इस तरह से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ जाएंगे, इफेक्ट देख रहे होंगे कंट्रोल, अगर आपका यहाँ पे ऑप्शन है तो आप यहाँ जाके चेक कर दिएगा। और यहाँ आप देखेंगे स्केल, तो यहाँ जाके आपको स्केल के ऊपर करना है। तो ये यहाँ पे ये, ये देखिए इस तरह से अगर आपकी वीडियो आ रही है, आपको बड़ा करना है, आपको बिल्कुल स्क्रीन के इसको फिट करनी है स्क्रीन में, तो ये इसका स्क्रीन होता है। यहाँ पे आपने इसको इस तरह से आप एडजस्ट कर सकते हैं। और इसको जाके जब आपको क्लोज़ करना है तो आपको यहाँ पे जाके ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ जाके इसको कर देंगे तो ये आपका अब एडजस्ट नहीं हो सकता, यहाँ पे माउस कर्सर काम नहीं करेगा। तो आपको फिर से सेटिंग करनी है यहाँ जाके और यहाँ इफेक्ट पे और स्केल पे, और स्केल पे ये डॉट आ जाएंगे तो आप इसकी लार्ज और इनलार्ज कर सकते हैं इसको। तो मेरी वीडियो बिल्कुल परफेक्ट है इस वक्त। तो मैंने आपको ये बताया है इसमें। अब मैं आपको बताता हूँ बैकग्राउंड में किस तरह से हम म्यूज़िक लगाएंगे। हो सकता है जैसे बहुत से लोगों की वीडियो बनाते हैं और उनकी आवाज़ ख़राब हो जाती है, तो उसको हमें क्या करना पड़ेगा मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मैं यहाँ जाऊँगा और मुझे बैकग्राउंड म्यूज़िक के लिए या बैकग्राउंड इमेज के लिए भी मुझे इंपोर्ट ही करना पड़ेगा। तो ये मैंने यहाँ जाके अपनी डी ड्राइव में ये फोल्डर पड़ा था, यहाँ से मुझे अब मुझे कोई भी म्यूज़िक चाहिए तो मैं यहाँ से जाके उसको सेलेक्ट करके और यहाँ ओपन करूँगा तो आप यहाँ पे देखेंगे ये, ये बैक मेरी म्यूज़िक आ चुकी है। तो ये मैं यहाँ पे फिट कर दूँगा इसे और मैं आपको सुनाता हूँ। हेलो एवरीवन, तो मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ। तो इसमें आप देख रहे होंगे मेरी म्यूज़िक जो है वो बहुत ज़्यादा हाई हो गई और मेरी जो साउंड थी, आवाज़ जो थी मेरी, वो जो है दब गई। तो इसको हमें यहाँ जाके इसको एडजस्ट करना होगा इस तरह से। तो मैं आपको फिर से सुनाता हूँ।
गेंशिन इम्पैक्ट को किस
तो ये आ रही है। तो अगर आपको म्यूज़िक कम करनी है और अपनी आवाज़ को करना है तो यहाँ जाके आप इसको इस तरह से अप कर देंगे। तो इसको आपको यहाँ से एडजस्ट करना होगा। अगर ये कम होगा तो काम नहीं करेगा, तो आपको यहाँ जाके इसको थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा। तो आप अपनी लेवल साउंड की बढ़ा सकते हैं। यह मैंने करी अब, अब मैं आपको फिर सुनाता हूँ। तो ये
तरह से हम download करेंगे pc.
अब मेरी आवाज़ तेज़ हो गई।
तो मैं आपको pc के बारे में बताऊंगा
अब मैं क्या करता हूँ यहाँ जाके, अब मुझे ये और कम करनी है, बैकग्राउंड में हल्की आए,
किस तरह से इसको इंस्टॉल करते हैं और क्या-क्या हमें इसमें रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होती है।
ये देखिए।
सबसे पहले मैं आपको के रिक्वायरमेंट, तो इसमें आप दे सकते हैं ये है,
तो ये यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं, ये है यहाँ से। तो उसके बाद मैं आपको थोड़ा और बताता हूँ। अच्छा, अब आप ये चाहते हैं कि ये, अ, म्यूज़िक जो है वो आपकी बिल्कुल एंड वीडियो तक हो, तो किस तरह से करेंगे इसको? तो इसको आप जाके इस तरह से मूवमेंट करेंगे। ये अगर ये इस तरह से भी मूव होता है और ये इस तरह से भी मूव होता है। तो आप फिर गए और फिर आपने जाके यहाँ पे ये अपनी जितनी भी ये लगाना चाहते हैं वीडियो में बैकग्राउंड म्यूज़िक, तो आप यहाँ लगा सकते हैं। ये आपने बैकग्राउंड म्यूज़िक लगा दी है और यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको अप कैसे करते हैं इसको, तो यहाँ पे सेटिंग हम सही से करें, फिर आपको ये सब सेम लेवल करना पड़ेगा। तो यहाँ से ये एडजस्ट करा जाता है इस तरह से। तो यहाँ आप जा जाके ये इस तरह से एक लेवल में कर लें इसको। ये हो गया यहाँ पे। अब मैं आपको सुनाता हूँ।
ये आप रिक्वायरमेंट
तो ये पूरी यहाँ तक काम करेगी। तो ये इस तरह से ये काम करती है। और आपको अगर इसको अब ये आपको करना है कि यहाँ पे ये आना चाहिए हमारा, तो इसको जाके आप इस तरह से पीछे करेंगे। अगर आपको इस तरह से नहीं करना है तो आप यहाँ पे ब्लेड देख रहे होंगे ये, रेज़र जो है यहाँ पे, ये ब्लेड जो होता है ब्लेड उसकी शेप में यहाँ आपकी ये लाइन काम कर रही है, ये देखिए। यहाँ जाके आप इसको कट करेंगे और उसके बाद फिर यहाँ जाएंगे एरो पे, इस पे सिलेक्शन tool कहलाता है ये, और इस पे जाके जैसे आप क्लिक करेंगे एक बार और डेल की प्रेस करेंगे तो ये इरेज हो जाएगा। और आपको अंडू करना है, वापस लाना है तो यहाँ से ये वापस आ जाएगा और यहाँ से भी आप इसको क्लियर कर सकते हैं, तो यहाँ से भी ये हो जाता है। तो ये आपका मैंने इतना बता दिया। अब यहाँ पे आप चाहते हैं कोई आपके चैनल का नाम, जैसे मैं ये वीडियो जो बना रहा हूँ अपने चैनल के लिए बना रहा हूँ कि किस तरह से इस गेम को हम गेनिश इम्पैक्ट जो गेम है किस तरह से इसको इंस्टॉल करते हैं, तो मैं इसकी वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं आपको ये एडिटिंग भी सिखा रहा हूँ साथों साथ। अब मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कि मुझे यहाँ अपनी सब्सक्राइब वाली इमेज लगानी है, तो इमेज कैसे लगाते हैं। तो इमेज को आपको कैसे लगाना है, आपको फिर इंपोर्ट में जाना है और इंपोर्ट में जाने के बाद जो आपका जो अपना ये सब्सक्राइब वाला लाना है, तो ये आप देखिए यहाँ आने के बाद ये इमेज आ जाएगी। इसको आप ड्रैग करके और अपनी वीडियो के एंड में डाल देंगे। तो आप ये देख सकते हैं जब आपकी ये वीडियो ख़त्म होगी यहाँ पे तो ये आ जाएगा। अब आप ये देख रहे होंगे यहाँ पे ये कितना छोटा आ रहा है, ठीक है, तो ये छोटा आ रहा है, तो हम इसको जाएंगे यहाँ पे, तो ये इस तरह से ये देखिए ये छोटा था, इस पे हमने चेक करा और चेक करने के बाद इफेक्ट पे कंट्रोल पे जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे जाएंगे, ये हमारा आ गया है। यहाँ जितना आप बड़ा करना चाहते हैं यहाँ बड़ा कर सकते हैं। ये हो गया मेरा, और मुझे इसको कितना छोटा करना है ये मैंने कर दिया। यहाँ मुझे अपनी म्यूज़िक को एंड तक लानी है तो ये मैंने यहाँ कर दी है। और उसके बाद आप इसको यहाँ पे ले जाएंगे स्टार्ट में और इसको जितना बड़ा करेंगे तो ये आपका नॉर्मल वीडियो साइज़ आ जाएगा। और यहाँ पे ये टाइम है कि कितने मिनट की है यहाँ पे, तो ये वीडियो का टाइम आ गया।
ये
एक ये होता है और एक ये होता है इसमें अंदर। फिर आपको अगर अपना लोगो लगाना है तो लोगो फिर आप इंपोर्ट में जाएंगे और इंपोर्ट में जाने के बाद आप अपना देख ले पीएनजी का लोगो कौन सा है। अगर लोगो लगाना चाहते हैं आप अपना तो यहाँ पे लोगो है, ड्रैग करके आप यहाँ ले जाएंगे। यहाँ ले जाने के बाद अब ये थोड़ा सा छोटा था तो दिख नहीं रहा था, तो हम इस तरह से इसको करेंगे तो आप ये देख सकते हैं इसको। इसको फिर ड्रैग करके आप बिल्कुल वीडियो की एंड तक ले जाएंगे जहाँ तक आपको इसको करना है।
तो मैं अभी यहाँ छोड़ता हूँ और इसको मैं फिर से वीडियो के साइज़ पे, क्योंकि अब मैं देख सकता हूँ इसको सही से। तो ये इस तरह से हम वीडियो को करते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये साइज़ आप देख रहे होंगे बहुत बड़ा आ रहा है। तो फिर आप इस पर चेक टिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे इस पे इमेज के ऊपर। वीडियो को करना है तो वीडियो पे करना होगा आपको, और इमेज पे करना है इमेज पे करना है, ये इस इमेज पे करना है तो इस वाली पे। तो मुझे इसको छोटा करना है, मैं यहाँ जाऊँगा, इस पर मैं क्लिक करूँगा, उसके बाद इफेक्ट कंट्रोल, फिर इसके बाद स्केल, स्केल के बाद ये देखिए इस तरह से आ जाता है। अब आपको ये जहाँ पे भी जितना भी साइज़ करना है, जहाँ लगाना है इसको आप लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ लगा दूँगा। तो ये मैंने यहाँ पे लगा दिया है। अब आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, ये तो ये मेरी वीडियो में यहाँ आ रहा है। और ये आप देख रहे हैं सिलेक्शन आपको हटाना है तो आप कहीं पे भी इसको कर देंगे तो ये अब कोई मूवमेंट नहीं हो सकता इसमें। तो ये हो गया टेक्स्ट। अगर आप चाहते हैं यहाँ पे टेक्स्ट आए तो टेक्स्ट के लिए आपको ये करना पड़ेगा, यहाँ पे टी बना हुआ है, ये है टाइप tool. तो टाइप tool में आप जाके यहाँ पे, चलिए टाइप tool का मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, अभी इसमें रहने दिए, इसको मैं इरेज कर देता हूँ क्योंकि मेरी वीडियो फिर बहुत लंबी हो जाएगी। तो अब मैं आपको, मैंने ये मेरी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, मुझे कुछ नहीं करना है इसमें, ठीक है।
हेलो एवरीवन।
मेरी आवाज़ भी आ गई है, बैकग्राउंड म्यूज़िक भी आ गई है, मेरा सब्सक्राइब का वो भी आ गया है, इसमें लोगो भी आ गया है। अब मैं आपको बताता हूँ किस तरह से हम वीडियो सेव करते हैं। आप फाइल पे जाएंगे, सेव एज। अब ये गेम का नाम जो था गैनिश, गैनिश के नाम से था ये। ये मैं कहाँ पे सेव करूँगा, डेस्कटॉप पे। तो ये मैंने इसका नाम दे दिया ये। तो आप बाद में भी नाम दे सकते हैं, जब आपने वीडियो ये जब खोला था, जब भी आपने न्यू प्रोजेक्ट का नाम दिया था तो वो उसी नाम से रहेगा, वीडियो ये अलग सेव हो गई है। उसके बाद हम इस वीडियो को बनाना है, वीडियो बनानी है जो हम अपने यूट्यूब चैनल में या कहीं पे भी इसको फेसबुक पे या कहीं पे भी इस वीडियो को लगा सकें, क्योंकि अभी ये वीडियो नहीं है, सिर्फ प्रोजेक्ट है। अब वीडियो आप जो बनाएंगे फाइल में जाएंगे, फाइल के बाद आप जाएंगे एक्सपोर्ट में, एक्सपोर्ट के बाद आप मीडिया देखेंगे। यहाँ मैं फिर कलर किस तरह से होते हैं फिर मैं सारे ऑप्शन बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। अभी मैं आपको मेन बता रहा हूँ video editing का। तो ये आपका आ गया है, यहाँ पे आप क्यू देख रहे होंगे, यहाँ पे लिखा है एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट पे आप सिर्फ चेक कर देंगे एक बार, और ये वेट करना होगा थ्री मिनट। ये इसको फाइल को जो है वो रीड कर रही है, रीड करने के बाद ये इसको वीडियो फाइल बनाएगी।
मेरी सेटिंग पहले से है यहाँ पे, तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं पड़ी सेटिंग करने की। ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ये एक्सपर्ट सेटिंग की क्या किस तरह से करी जाती है वीडियो की, जो बहुत ज़्यादा एच डी आए, बहुत अच्छी आए वीडियो, तो मैं आपको बताऊंगा बाद में। तो ये जो मेरी वीडियो है वो कंप्लीट हो चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पे सेव हुई। ये देखिए डॉक्यूमेंट में ये आप देख रहे होंगे, ये अलग है पाथ, ये फॉर वीडियो यूट्यूब है। और मैं जाता हूँ डॉक्यूमेंट, ये देखिए ये वीडियो बन चुकी है। मैं इसको आपको चला के दिखाता हूँ। हेलो एवरीवन, ये देखिए, तो मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ कि गेंशिन इम्पैक्ट
ये वीडियो बन चुकी है मेरी। को किस तरह से हम download करेंगे pc. मैं आपको pc के बारे में बताऊंगा किस तरह से इसको इंस्टॉल करते हैं और क्या-क्या हम दे सकते हैं।
ये देखिए लोगो आ गया है यहाँ पे, बैकग्राउंड म्यूज़िक भी है इसमें, और मैं आपको एंड करके दिखाता हूँ।
हमें वेट इंस्टॉल दिखने लगेगा।
ये सब्सक्राइब का भी आ गया इस पर। तो इस तरह से हम इस सॉफ्टवेयर के ऊपर इस तरह से video editing करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं और भी वीडियो बनाता रहूँगा एडिटिंग की और इस सॉफ्टवेयर के बारे में।